Hello friends, मॉल्स और शोरूम्स तो आपने ढेर सारे देखे होंगे। london के कुछ मॉल रेडीमेड किचन और बाथरूम भी बेचते हैं और बिल्डिंग मटेरियल भी बेचते हैं। किचन और बाथरूम के लेटेस्ट डिज़ाइन इस शोरूम में दिखाए गए हैं। आप यहाँ आइए, विज़िट कीजिए और अपनी पसंद का डिज़ाइन चूज़ कर लीजिए। अगर उसमें कुछ चेंज कराना हो वो भी आसानी से कर देंगे। उसका लेमिनेशन चेंज कराना हो, उसका मटेरियल चेंज कराना हो, कलर चेंज कराना हो, डिज़ाइन या साइज़ चेंज कराना हो, सब कुछ हो जाता है। और ये जो किचन आप जितने भी देख रहे हैं ना, जो इस video में मैं आपको दिखा रही हूँ, इनकी कीमत छः से लेकर बारह हज़ार रुपये तक में है। ये देखिए कितने खूबसूरत किचन है, एक से बढ़कर एक खूबसूरत डिज़ाइन, कम से कम जगह में ज़्यादा से ज़्यादा सामान और बहुत ही खूबसूरती से सजा कर रखा जा सकता है। लाइटिंग का बहुत ध्यान रखा गया है। ड्रॉर्स ऐसी है कि खुलते में ज़रा सी भी आवाज़ नहीं आएगी, उंगली के इशारे से बंद हो रही हैं। नल देखिए कितने खूबसूरत हैं, इसमें जो एसेसरीज लगी हुई हैं, ये चिमनी देखिए ऊपर गोल गोल लगी हुई, ये चिमनी लेटेस्ट डिज़ाइन की है। और ये नल देखिए, ऐसा लगता है जैसे रबड़ का बना हुआ है, है भी ये शायद रबड़ का ही, जहाँ मर्जी मुड़ जाता है। ये देखिए, तो इस तरह की बहुत सारी नई चीज़ें मैंने यहाँ पर देखी और इनमें भी हेर फेर हो सकता है। ये वुड की बनी हुई है पूरी इसका कैबिनेट, कुछ प्लास्टिक के भी बने हुए हैं, आ, कुछ वुड के बने हुए हैं। प्लास्टिक वैसा प्लास्टिक नहीं, ये जो आ, क्या बोलते हैं उसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा, उसके बने होते हैं जो कि फायर प्रूफ होते हैं, लीक प्रूफ होते हैं, उसमें आग नहीं लगती और उसमें पानी का कोई असर नहीं होता। अवन की क्वालिटी वैरायटी बहुत सारी है। ये देखिए डिश वॉशर लगे हुए हैं, किसी में, किसी में डबल अवन लगे हुए हैं, किसी में फ्लेम वाला चूल्हा है, किसी में फ्लैट चूल्हा है। और ये बीच का सेंटर टेबल टाइप का है जिसमें चूल्हा लगा हुआ है। किसी सेंटर टेबल में वॉश बेसिन लगा हुआ है। तो अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप ये चूज़ कर सकते हैं। कोई ग्लॉसी फिनिश में है, कोई मैट फिनिश में है, कोई बहुत ही ब्राइट शेड में है। सबसे ज़्यादा मेरे को इम्प्रेस इस चिमनी ने किया, बहुत ही शानदार लग रही है। पहले मैंने सोचा कोई लैम्प शेड है, बाद में पता लगा नहीं ये तो चिमनी है। और ये रबड़ के से नल भी मुझे बहुत अच्छे लगे। बर्तन धोने के लिए ये डंडे से लगा रखे हैं ना, ये भी अच्छे लगे। इस पर आराम से टिक जाएगी कोई भी ट्रे।
अलमारियों के डिज़ाइन बहुत अच्छे लगे। अभी तो आप सिर्फ किचन देख रहे हैं, जब आप बाथरूम सेक्शन में जाएंगे तो हैरान रह जाएंगे। और उसके बाद मैं आपको इस पूरे मॉल का बिल्डिंग मटेरियल सेक्शन दिखाऊंगी। उसमें आपको सीमेंट, रेता, ईंट, बालू से लेकर के वुड तक मिलेगी। वुड के प्लैंक कटे हुए हैं, मतलब आपको चाहे छोटी सी चौथाई इंची की लंबी रॉड चाहिए या फिर आपको बड़े-बड़े प्लैंक चाहिए या फिर आपको टू बाई टू के, टू बाई टेन के, जिस भी साइज़ का आपको वुड प्लैंक चाहिए, वुड की रॉड चाहिए, फट्टे चाहिए, सब कुछ आपको एकदम रेडी मिलेगा। और आप अपना ऑर्डर लिखवा सकते हैं, ऑनलाइन भी आपको होम डिलीवरी मिल जाएगी। रेट की आप चिंता नहीं कीजिए, जो बोलेंगे वही चीज़ मिलेगी, कुछ भी इधर का इधर नहीं होगा। क्वालिटी, वैरायटी और रेट इंटैक्ट रहते हैं। ये देखिए, यहाँ पर आपको मटेरियल और कलर दिखाए गए हैं। मटेरियल और कलर चूज़ कर सकते हैं यहाँ से, ताकि आप अपनी पसंद की किचन बना सकें। हुड्स, शेल्विंग्स, अवन्स सब कुछ मिलता है यहाँ एक ही मॉल में, यानी कि आपका घर बनाने की सारी रिक्वायरमेंट एक छत के नीचे पूरी। और इतने बड़े शोरूम में आपको दिखाया गया है कि बाथरूम तक के डिज़ाइंस दिखाए गए हैं, बाथ टब्स भी तरह तरह के इस शोरूम में आपको दिखाए गए हैं। उनमें लगे हुए नलों के डिज़ाइन, और नलों के तो यहाँ पर सैकड़ों नल लगा रखे हैं और उसमें से आप चूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, coffee machine, tea machine, wash basin, commodes, अलमारियाँ, वॉश बेसिन के नीचे वाली अलमारियाँ, वॉश बेसिन के साथ वाली अलमारियाँ, हैंगर्स, शॉवर्स, टैप्स, मतलब आप सोच भी नहीं सकते वो सामान ये लोग सोच रखा है और उसके बारे में पूरी डिटेलिंग कर रखी है। और ये शॉवर केबिन्स हैं। इसके बाद ये देखिए शॉवर्स हैं, कितनी सारी तरह के टैप्स हैं, मिरर्स तक है यहाँ पर, डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल, क्वालिटी और साइज़ की मिरर्स भी हैं यहाँ पर। प्लांट्स तक रखे हैं, कपड़े रखने की बास्केट, मतलब आप सोचेंगे जो सामान उससे पहले इनकी सोच है। और ये हीटर है, टॉवल के रैक्स तक है यहाँ पर। इन्होंने कोई भी सोच हमारी सोच से आगे निकाल दी है अपनी। कैसा लग रहा है आपको ये शोरूम? शानदार लग रहा है ना? london में इस तरह के बहुत सारे शोरूम्स और मॉल्स हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि मैं आपके लिए जो भी वीडियोस बना रही हूँ जो भी मटेरियल लेकर आ रही हूँ, नए नए आइडियाज़ बता रही हूँ, वो एक भी मिस ना हो जाए। टॉयलेट सीट्स की भी इतनी वैरायटी है यहाँ पर कि आप हैरान रह जाएंगे। गीज़र साइजेस, मतलब आप ये समझ लीजिए कि बॉयलर से चलने वाला हीटर, इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाला गीज़र, गैस से चलने वाला गीज़र, उसके बाद उनके साइजेस, डिज़ाइंस, क्वालिटी, वैरायटी, ढेर सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। <laughs> हैंडल्स, टैप्स, लॉक्स, सभी कुछ मिलता है इस मॉल में। बहुत बड़ा मॉल है, बहुत शानदार। अंदर घुसेंगे तो आपको लगेगा कि कहाँ आ गया मैं। तो इससे पहले इस टाइप का आपने सोचा भी नहीं होगा। मैंने तो नहीं सोचा था london आने से पहले कि यहाँ पर इस तरह की चीज़ों के भी इतने बड़े बड़े शोरूम्स होंगे। शोरूम्स तो मैंने दिल्ली में भी देखे हैं सैनिटरी के या कि, रेडीमेड किचन्स के, पर कोई ऐसा शोरूम नहीं देखा जहाँ एक छत के नीचे आपका घर बनाने की सारी ज़रूरतें पूरी हो जाएं और वो भी बहुत सारी वैरायटी के साथ। आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हों, इतने सारे ऑप्शंस कि आपका चूज़ करना <laughs> मुश्किल हो जाए। सबके रेट्स भी मैं दिखा रही हूँ, आप जूम करके रेट्स देखिए, सिलेक्शन कीजिए, कंपेयर कीजिए। ये देखिए सीलर तक मिल रहा है, यानी कि लीकेज के लिए जो सील होता है वो भी मिल रहा है। सीमेंट की इतनी सारी वैरायटी है, टाइल लगाने का जो मटेरियल है उसकी वैरायटी है। घर को गर्म रखने के लिए दीवारों के बीच में जो थर्माकोल डालते हैं वो तक यहाँ पर रखे हैं। ईंटों की कितनी सारी वैरायटी है और इन्होंने प्लांट्स लगाने का सामान भी यहाँ पर रख रखा है। आरियाँ, खुरपियाँ, हथौड़े, छेनी सब कुछ मिलता है यहाँ पर। बगीचे की धुलाई, सफाई या पानी देने के लिए ये स्प्रे गन्स भी रखी हैं, शॉवल्स रखे हैं। varsha jain blogs देखते रहिए। london के अलावा मैं आपको स्कॉटलैंड, पेरिस, जर्मनी, इटली सब दिखाने वाली हूँ, सभी जगह की सैर कराने वाली हूँ और एक से एक नई चीज़ें दिखाने वाली हूँ। तो देखते रहिए मेरा चैनल varsha jain blog। जल्द मिलती हूँ एक नए ब्लॉग में और नई चीज़ों के साथ।